कि नमस्षार दोस्तों how to use your brain waves अपने मस्तिश्क की तरंगों की शक्तियों को कैसे पैचाने कैसे उन्हें जीवन में उप्योग करें इस पर मेरा वीडियो है we are all vibrations we are all energies यह जो इस्थूल शरीर दिखाई देता है ना इसके अंदर के हैं बहुत सारे छोटे छोटे अडू हैं molecules है उन अडूों के बीतर परबाणों उन परबाणों के बीतर इलेक्ट्रों प्रोट्रों न्यूट्रों फोट्रों पोजिट्रों बह हमेशा वाइबरेट होते रहते हैं अपनी जगे से हिलते रहते हैं भूव होते रहते हैं उनसे क्योंता है वेवस पैदा होती है हमारे मस्तिष के अंदर असंख नियूरॉन असंख नियूरॉन हमेशा शेक करते रहते हैं वेव पैदा करते हैं अगर हम इन तरंगों की शक् का हल करने में कर सकते हैं. आपने कभी देखा होगा ना जैसे किसी सक्ष को गुसा आता है, कोई गुसा कर रहा है, तो क्या होता है? उसकी आखें लाल-लाल हो जाती है, चेहरे पर वैसी बाव भंगिमाएं आती हैं, और उसके अंदर से एक रिज निकलती है, तरंगे निकलती ह ये कोई आदमी घर में किसी कौने में मुव भुला कर बैठा है, पूरे गर का माहौल निकटिक हो जाता है, क्यों हो जाता है? उसकी वाइभरिशन निकल रही, कोई घर में रो रहा है, पूरे घर का माहौल में गमगीन ही च्छा जाती है, उदासी, मायूसी, तरंगे कोई हसरा है खुशी की तरंगे कोई अनंद में है उसकी तरंगे कोई शांत है उसकी तरंगे कोई घ्यान कर रहा है उसकी तरंगे सब तरंगों का खेल है आप अपने जीवन को जैसा बनाना चाहते हो वैसी तरंगों को आप जिनरेट कर सकते हो मजाक के वाइबरेशन वहां से लेकर आने ही वाले हो 100% कोई फ़नी वीडियो देखोगे तो वो फन उस फन की वेवस आपके अंदर आने ही वाली है आपके चेहरे पर इसमाइल ना चाहिए हम दो कोई भूत प्रित की फिल्म देखते हैं न कोई और और मुवी देखते हैं डर दर के मारे कहीं जाती हैं नहीं क्यों आजकल फ्रॉट बहुत हो रहा है लोग एक दूसरे को लूट लेते हैं फसा देते हैं जैसे देखो गए वैसी तो होगा मेरे कहने का यह मतलब नहीं कि आप सावधार नहीं रहे हैं चौकर नहीं गलत ढंक से समझेंगे तो मालूम जैसी तरंगे आपके मंद से उठने लगेंगे, जैसी तरंगे उठेंगे, वैसा ही आपका जीवन तब्दील होने लगेगा। हम जान बूज कर ऐसी तरंगे अपने अंदर से पैदा कर सकते हैं। Desirable waves we can produce from our mind. Desirable waves. हम यही चाहते हैं कि हमारा जीवन आनंद से भर जाए, हम यही चाहते हैं कि हमारा जीवन शान्ती से भर जाए, हम यही चाहते हैं कि हमारे जीवन में उत्र-उत्र प्रगती हो, हम यही चाहते हैं कि हम धिनी और अमीर बनी। तो हम अपनी brain waves को वैसे convert करना पड़ेगा, divert करना पड़ेगा, समझो आपकी तबियत खराब है, आप बस अपने मन में सिर्फ इतना सोचो कि मेरी तबियत ठीक हो रही, मैं एक दम fit हो रहा हूँ, smile दो, आप तबियत ठीक होते समय जैसा महसूस करते हो, उस तरह की तरंगे और बहुत सारी तरंगे मिलाकर आपके शरीर में वापस मेज देता है, कोस्मिक इनर्जी का यही काप, कोस्मिक इनर्जी क्या करते हैं, सेम रिस आपकी बाड़ी में ट्रांस्फर कर देती है, आपकी बाड़ी के vibration चेंज कर देती है, लेकिन वह वही करते हैं, जो वेप काहाणी अपनी सुनाता है, दिर्द की दास्तान मुझसे छेड़ देता है, लोग यह बहुत चाहिते हैं, नह Hambर जाने कि वह ऐसा होता है, लोग चाहिते हैं कि वो अपनी दुख की कहाणी सुना हैं, और मैं बड़े ध्यान से सुनू और मैं बढ़ा-बुरा हो गया, बाई ये तो बहुत बुरी बात है मैं तुरंत उस टॉपिक को इस टॉप कर देता हूँ क्या सुनाना आपको अपनी दर्द भरी दास्तान कुछ अच्छी बातें शेर कीजे जो घटनाएं घट चुके उनकी चर्चा करके क्या फायदा आपने अपने परिवार के किसी प्रिजन को खो दिया आपको बिजनिस में बहुत ज़्यादा घाटा हो गया अब इसी कहानी को बार-बार बार-बार लोग रिपीट करते निगिटिविटी को और भी ज़्यादा हमें इन्विटेशन दे रहे और भी ज़्यादा अमंत्रित कर रहे हैं, नकारात्मक घटनाओं को शेयर करना बंद करिए, सकारात्मक घटनाओं, सकारात्मक बातें, ऐसी बातें जिनसे आपका जीवन बदल सकता हो, उन्हें शेयर करिए, ऐसी तरंगें पैदा करने की कोशिस कीजिए, इसके लिए कुछ बहुत ज़्यादा मेहनद नहीं करने हैं, कोई पत्थर नहीं भोड़ने हैं, आँख बंद करने हैं, खोडने हैं, और सिर्फ इतना ही सोचना है, बहुत सारा धन आ गया है, और हमारा जीवन बड़े आनंद में चल रहा है, जीवन में तबाव सफलताएं मिल रहे हैं, और बड़े आनंद में चल रहा है, बस ऐसा सोचना है, मस्तिश्क से अपने आप वैसी तरंगें एट्मोस्फिर में जाने लगते हैं, एक्जिस्टेंस में जाने लगते हैं, कॉस्मिक एनरजी उन तरंगों को मल्टिपलाई करके आपकी बॉड़ी में वापस भीजने लगते ह जीवन में प्रगट होने लगते हैं, अपने ब्रेन वेब्स को, अपने मस्तिश्क की तरंगों की शक्ती को समझें और इसे इस्तिमाल करना सीखें, यह सब बड़ा आसान हैं, बहुत मुश्किल नहीं कि आपसे नहीं होगा और हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन जब करेंगे तो तो थमसब का बटन दबा कर लाइक कीजे, कमेंट भी जरूर कीजे, आप मुझे किन विश्यों पर सुनना चाहते हैं, आपके बेश कीमती कमेंटों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कुछ लोग बहुत अच्छे कमेंट करते हैं उनका, मैं तहे दिल जे शुक्र गुजा